नमस्कार जूनियर्स, मेरा नाम है Aditya Sharma और आप देख रहे हैं Commerce Bhaiya. सर आज हम लोग बात करने वाले हैं आईपी यूनिवर्सिटी की डेट शीट्स के बारे में। आईपी यूनिवर्सिटी ने अपने मई जून के एग्जाम्स की प्रपोज डेट शीट्स को आउट कर दिया है। ऑलमोस्ट सारे ही कोर्सेज की डेट शीट आ चुकी है। एंड इसके अलावा आज हम बात करने वाले हैं इस टॉपिक के बारे में कि आईपी यूनिवर्सिटी की डेट शीट्स क्या Change हो सकती है, क्या ये प्रपोज डेट शीट फाइनल ही बन के आएगी या फिर ये Change होंगी। शुरू करते हैं इस वीडियो को बिना किसी प्रॉफिट लॉस के। तो यार आप सभी बच्चों को ये बात तो पता ही होगी कि आईपी यूनिवर्सिटी हर बार अपनी दो अलग अलग डेट शीट्स निकालता है। सबसे पहले वो निकालते हैं अपनी प्रपोज डेट शीट और उसके बाद वो निकालते हैं अपनी final date sheets. And propose date sheet के कुछ टाइम बाद ही आप लोगों को पता चल जाता है कि फाइनल डेट शीट के अंदर क्या चेंजेस हुए हैं। फाइनल डेट शीट कुछ दिनों के बाद ही निकाल दी जाती है। सो आप लोगों को फाइनल डेट शीट भी आप लोग की कुछ ही दिन के अंदर देखने को मिल जाएगी। इसके अलावा क्या इस बार आईपी यूनिवर्सिटी ने काफी जल्दी ये डेट शीट निकाल दिया? तो हाँ, बिल्कुल आप लोगों को सही लग रहा है, इस बार आईपी यूनिवर्सिटी ने डेट शीट्स को काफी जल्दी निकाल दिया है। एग्जाम्स होने वाले हैं मई जून के अंदर। मई के अंदर भी कुछ ज्यादा खास एग्जाम्स नहीं है, बीस मई के बाद से एग्जाम्स होने वाले हैं। मेनली सारे एग्जाम्स जून के अंदर ही होंगे एज पर इनकी अकेडमिक कैलेंडर। उसके मुताबिक इनके सारे मेन एग्जाम जो होंगे वो जून के अंदर ही होने वाले हैं। तो डेट शीट्स में भी वैसे ही आप लोगों को देखने को मिल रहा है। बट इस बार आईपी यूनिवर्सिटी ने काफी ज्यादा जल्दी निकाल दिया कि जून के अंदर एग्जाम्स है और उन्होंने मार्च के अंदर ही आप लोगों को डेट शीट निकाल के दे दी है। और अभी आप लोगों के पास अप्रैल है, मई है, तभी काफी सारे कॉलेजेस अपने जो इंटरनल एग्जाम्स हैं जो कि कॉलेज के आप लोगों के मिड सेम होते हैं उनको अप्रैल के अंदर ही करवा रहा है। बहुत सारे बच्चों के तो अप्रैल में मिड सेम हो रहे हैं, काफी सारे बच्चों के मई के अंदर हो रहे हैं और कुछ तो कॉलेजेस ऐसे भी हैं जो कि अभी मार्च के अंदर ही इंटरनल एग्जाम्स करवा रहे हैं। बट हाँ, मैंने आप लोगों को बताया था जितनी जल्दी इंटरनल एग्जाम्स होंगे उतना आप लोगों को फायदा भी होता है, क्योंकि अगर जल्दी काफी जल्दी ये लोग एग्जाम्स करवा देते हैं तो आप लोगों के सिलेबस को ये लोग बहुत ही कम रखते हैं। जितना कम सिलेबस होगा आप लोग के एग्जाम्स में मार्क्स उतने ही अच्छे आने के चांसेस होते हैं। सो इंटरनल एग्जाम्स अगर जल्दी भी हो रहे हैं तो आप लोग को टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। बट ये जो एक्सटर्नल एग्जाम्स है इनकी डेट शीट क्या Change हो सकती है, मतलब ये जो फाइनल डेट शीट अब आप लोग की आएगी क्या उसके अंदर चेंजेस होंगे? सर देखो, अभी मेरे को फिलहाल सुनने में तो यही आ रहा है, हर बार ये चीज़ सुनने में आई जाती है कि सीए के एग्जाम में भैया वो क्लैश कर रहे हैं। इस बार भी सीए का जो आप लोगों को मेरे ख्याल से फाउंडेशन का एग्जाम है वो कुछ एग्जाम्स कुछ डेट शीट के साथ में क्लैश कर रहे होंगे। तो अगर ऐसा कुछ सच में है तो आप लोग आईपी यूनिवर्सिटी को मेल कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं और उनको बता सकते हैं। उन्होंने डेट शीट्स के अंदर सारे नंबर्स दे रखे होते हैं, सारी कॉन्टैक्ट डिटेल्स दे रखी होती है, या फिर आप लोग आईपी यूनिवर्सिटी जाके एक एप्लीकेशन भी दे सकते हैं और अपने कॉलेज को भी आप बिल्कुल इन्फॉर्म कर देना। एंड इसके अलावा अगर मैं आप लोगों को बताऊं क्या ये डेट शीट के अंदर चेंजेस वैसे ऐसा होते हैं नहीं होते हैं, तो देखो यार प्रपोज डेट शीट आप लोगों की जो होती है, मैं ये सब चीज़ें पिछले तीन से चार साल से देख रहा हूँ कि आईपी यूनिवर्सिटी क्या चेंजेस करता है फिर नहीं करता। तो यार देखो, मैंने अभी तक जो नोटिस किया आईपी यूनिवर्सिटी की डेट शीट्स के अंदर मैक्सिमम टाइम पे यही होता है कि प्रपोज डेट शीट को एक्जैक्टली सेम टू सेम ये लोग फाइनल डेट शीट बना देते हैं। बस हाँ, कभी कभी ऐसा होता है कि जैसे कि कोई एग्जाम्स क्लैश कर रहे हैं सीए के या फिर कोई और एग्जाम्स क्लैश कर रहे होते हैं तो ये लोग चेंजेस करते हैं। लेकिन हाँ, इस बार हम लोग ये भी देख रहे हैं कि ये लोग मई जून के अंदर एग्जाम्स ले रहे हैं। तो सीयूईटी का पीजी का जो एग्जाम होता है, सीयूईटी पीजी का एग्जाम बहुत ही बड़े लेवल पर इस बार लिया जा रहा है और उसका एग्जाम हो सकता है कि काफी सारे कोर्सेज के साथ में क्लैश करेगा। तो सीयूईटी पीजी जैसे काफी अलग अलग एग्जाम्स होते हैं मई जून के अंदर, एंट्रेंस एग्जाम्स काफी सारे कॉलेजेस के होते हैं। तो अगर किसी कॉलेज के एंट्रेंस एग्जाम के साथ आप लोग की डेट शीट क्लैश करेगी तो आप लोग बिल्कुल आईपी यूनिवर्सिटी को बता सकते हैं और इन डेट शीट के अंदर चेंजेस करवा सकते हैं। और आप लोग की डेट शीट के अंदर, प्रपोज डेट शीट के अंदर टाइम भी लिखा हुआ है कि आप लोग को कब से कब तक बताना है, कौन सी डेट तक आईपी यूनिवर्सिटी सजेशन लेना चाहती है, उस डेट को मेंशन कर रखा होता है उन्होंने। अगर उस डेट से आप लोग लेट बताते हो तो आप लोगों के सजेशन को नहीं लिया जाएगा। ऐसी और वीडियोस के लिए अपने चैनल को SBSCRIBE कर सकते हैं। मैं आप लोगों के लिए और भी अपडेट्स लेके आऊंगा। बाकी अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज को लाइक करो, शेयर करो अपने दोस्तों के साथ। मैं आपसे अगली वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।